Hello everyone, this is Aakanchha Rai and I welcome you all again to my channel. आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपना chapter which is nutrition in plants. मैंने इसके दो वीडियो ऑलरेडी बना दिए हैं, जिन दो वीडियो में हमारा पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट है as well as photosynthesis process पूरा एक्सप्लेन्ड है पार्ट टू में। सो, अगर तुम लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले उन वीडियो को देख लो, सो that आज जो चीज़ें पढ़ाई जाएं वो समझ में आए, क्योंकि सारी चीज़ों का लिंक पहले के फर्स्ट टू वीडियो से है। ठीक है, तो कंटिन्यू करते हैं आज का टॉपिक। लास्ट क्लास में हमने ड्रॉप किया था फोटोसिंथेसिस पे। फोटोसिंथेसिस के बारे में हमने सारी स्टोरी पढ़ ली उसकी, कैसे चीज़ें मिलती हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के, क्या बन पाता है फोटोसिंथेसिस से, और वो किसके विदिन था, ऑटोट्रॉफिक मोड के विदिन था। ठीक है, जब पढ़ा रही थी मैं तुम लोगों को ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तो मैंने तुम लोगों को बताया था कि कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन नहीं करते हैं। ठीक है, उनका मन नहीं करता है कि जो सब कर रहे हैं वो मैं नहीं करूंगा, तो वो किस मोड ऑफ न्यूट्रिशन के लिए जा, जाएंगे फिर? ऑब्वियसली हेटेरोट्रॉफिक के लिए, क्योंकि हमने दो ही मोड पढ़ा है, दो मोड से ज़्यादा तो नहीं पढ़ा ना किसी ने। तो जो कई सारे प्लांट हैं वो किस मोड के लिए जाते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए? हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के लिए वो अपना सारा प्रोसेस करते हैं। अब मान लो कि किसी प्लांट के पास क्लोरोफिल नहीं है, मैंने बताया अगेन तुम लोगों को कि क्लोरोफिल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए। ठीक है, अब मान लो प्लांट के पास क्लोरोफिल नहीं है तो वो क्या करेगा बेचारा, उसको तो किसी और पर डिपेंडेंट होना पड़ेगा, जैसे एनिमल्स होते हैं। तो अब वो कहीं और जा नहीं सकता, ठीक है, कहीं जाके कुछ खरीद नहीं सकता, मार्केट नहीं जा सकता, किचन में खाना नहीं बना सकता, कर सकता है कुछ भी नहीं, तुमसे आके रिक्वेस्ट भी नहीं कर सकता, तो फिर वो क्या करेगा, वो सीधे सीधे चला जाता है हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे। वो भी किस पे बात करते हैं अभी, तो सबसे पहले तो हमारा न्यूट्रिशन इन प्लांट किस में आ गया, हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में। ठीक है, याद रखना, क्लियर। हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जब तुम लोग पढ़े थे तो मैंने कितने टाइप पढ़ाए थे इसके, जल्दी बताओ, थ्री टाइप्स। ठीक, first was saprotrophic nutrition, second parasitic and third holozoic. अब सैप्रोट्रॉफिक की बात करें तो सैप्रोट्रॉफिक में कोई भी ऑर्गेनिज्म सड़ी गली डेड एंड डिके चीजों पे फीड कर रहा था। भाई प्लांट का अपना एटीट्यूड है, बोला कि नहीं मैं ये वाला न्यूट्रिशन ऑप्ट नहीं करूंगा, मैं डेड डेड डिके चीजों पे फीड नहीं करूंगा। तो वो कौन सा न्यूट्रिशन ऑप्ट करता है फिर, उसको पैरासिटिक न्यूट्रिशन अच्छा लगा। ऑप्शन दिया गया था क्या उसको बैठा के कि चलो आ जाओ चुन लो, तो नहीं ना, ये तो चलो उसका नेचुरल मोड है, ठीक है, पैरासिटिक मोड चूज करा उसने। तो पैरासिटिक मोड मैंने तुम लोग को बताया है कि इसमें क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म को बहुत फायदा होता है क्योंकि उसको कुछ नहीं करना है, आराम से दूसरे पे पड़े रहना और उससे न्यूट्रिशन लेना है। पर जिस पे पड़े रहना है, जिस ऑर्गेनिज्म पे वो डिपेंडेंट रहता है, उसको तो असर पड़ेगा ना। वो बेचारा बना रहा है अपना खाना और उसको शेयर करना पड़ रहा है किसी और के साथ, तो उस पे असर पड़ेगा। तो इस मोड में एक को फायदा होता है, दूसरे को घाटा होता है, ठीक। और यही मोड कौन करते हैं? कुछ प्लांट। एग्जाम्पल बताऊं, एग्जाम्पल है कस्कुटा। ये कैसा नाम है, बट अच्छा तो नाम है, याद हो जाएगा, कस्कुटा, ठीक। इसको हमेशा लिखना तुम लोग ऐसे इटैलिक्स में लिखा होगा बुक में, वैसे ही लिखना, ठीक। कस्कुटा का कॉमन नाम जो है लिखा हुआ है तुम लोगों के बुक में भी, अमरबेल या फिर डॉडर। कस्कुटा जो है ना वो साइंटिफिक नेम है, बड़े लेवल पे साइंटिस्ट यूज करते हैं इसको, और ये लोकल नेम है, लोकल नेम हर जगह चेंज हो जाता है, तो ये एक फिक्स नेम बना दिया गया, बस इतनी सी बात है, ठीक है। ये क्या करता है, ये इसका जो स्ट्रक्चर बोला जाए ना वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है येलो कलर का, ठीक। अब भाई इसको तो खाना बनाना नहीं है क्योंकि इसके पास क्लोरोफिल नहीं है। ये इसने बोला मैं पैरासिटिक, तो इसको ये क्या करेगा, दूसरे किसी प्लांट पे रहेगा। तो ये ना देखो बड़ा सुंदर सा ये प्लांट है, ये इसकी नज़र है इस पे कि मैं इसी पे रहूँगा, ठीक। तो ये बोलता है कि ये अपना खाना बना रहा है बेचारा, बड़े बहुत एकदम अच्छे बच्चों की तरह, अच्छे स्टूडेंट की तरह एकदम अपना खाना सनलाइट के थ्रू अपना ये ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन करके खाना बना रहा है। ये बोला कि मुझको तुम डिपेंडेंट, मतलब मेरी जो मेरा जितना रिक्वायरमेंट है उसको फुल फुलफिल कर दो, ठीक है। तो ये क्या करेगा, कुछ नहीं कर सकता, ये इस पे आके रही लेता है, बहुत अटैकिंग है ये। तो ये बोलता है कि तुम मेरे क्या बन गए, दोस्त, है ना, चलो तुमको मैं अपना क्या बना ले रहा हूँ, दोस्त। और इसको अभी तुम किसी ऐसे को दोस्त बनाना चाहोगे जो आ रहा है सिर्फ तुम्हारा फ़ायदा उठा के चला जा रहा है, तुम्हारी चीज़ों का चीज़ों को बर्बाद करके चला जा रहा है, कभी नहीं। तो ये बोलेगा अच्छा हट, कभी तुमको दोस्त बनाऊंगा। तो ये दोस्त नहीं बन के क्या बन जाता है, होस्ट, ठीक है। हट बोला ना मैंने, तो हट से डी को बना दिया एच। तो होस्ट किसको कहते हैं, होस्ट यहाँ पर बताओ, इसको कहेंगे कि इसको कहेंगे? होस्ट हम लोग कहेंगे हमेशा उसको जो लॉस में जा रहा है, जिसके ऊपर ये रह रहा है। जैसे ये ह्यूमन बीइंग है कोई, इसके बॉडी पे मान लो हेयर्स में लाइस है, तो ये होस्ट होगा, ना कि लाइस, याद रखना है, ठीक। जिसको लॉस हो रहा है, जिसके ऊपर रह रहा है दूसरा ऑर्गेनिज्म आके, उसको हम कहते हैं होस्ट, याद रखना। क्लियर है? चलो ये हो गया, ठीक। तो हमारा ये मोड कंप्लीट हो गया, सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई हमारी, कैसे ये रहता है इतने मज़े से। चलो एक दूसरा मोड है वो भी हम लोग पढ़ लेते हैं, उसको हम लोग कहते हैं वो भी तुम लोगों ने पढ़ा हुआ है, वो है हमारा कैटेगरी किसका, Insectivorous प्लांट का। सुना है? यस मैम, पढ़ा भी है, बहुत अच्छे से पता भी है, Insectivorous plants. अब ये क्या करते हैं? कार्निवोरस सुना है, ऑमनीवोरस सुना है, वोरस मतलब फीड करना, ठीक है, न्यूट्रिशन लेना। तो जो लोग इंसेक्ट से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं उनको कहते हैं Insectivorous प्लांट, ठीक है। क्वेश्चन है कैसे लेते हैं, बात करते हैं। पहले तो समझे नाम, उसका नाम है इसका, देखो बहुत अच्छा नाम है, पीचर। पिक्चर नहीं कर देना इसको, ये है पीचर प्लांट, ठीक। बड़ा इंटरेस्टिंग प्लांट होता है। जो पीचर का मीनिंग होता है ना, वो होता है मटके जैसा। देखो ये मटका होता है, सुना तुम लोगों ने। इसके ऊपर ना ढक्कन भी रहता है इनके पास, ये देखो इनका ढक्कन, जब मन चाहे इसको बंद कर देते हैं, जब मन चाहे इसको खोल देते हैं। कब खोलेंगे? जब इंसेक्ट खाना होगा। इंसेक्ट घूमते घूमते, मान लो ये कोई इंसेक्ट है, ठीक, घूमते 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 आया, बैठा इस प्लांट पे, नॉर्मल इंसेक्ट बैठते हैं, आया बैठा, जैसे ही ये पैसेज के थ्रू यहाँ पहुंचा वो, ये इसने की बदमाशी कर लिया ढक्कन बंद। अब जब ढक्कन बंद हो गया तो अंदर आ, हो गया सफोकेशन, कमी हो गई एयर की, ऑक्सीजन की कमी हो गई। फील कर सकते हो ना कभी, मान लो कोई बक्सा है, अगर बक्से के अंदर कोई बंद हो जाए तो क्या होगा, सांस लेने में दिक्कत होगी, बेचारे इंसेक्ट को भी होगी। इसको हो जाता है सफोकेशन, इसकी हो जाती है डेथ। अब जब ये फिर क्या करेगा प्लांट, पूरा मस्त उससे न्यूट्रिशन ले लेगा और जो उसका वेस्ट मटेरियल बचेगा, मान लो इंसेक्ट की बॉडी हो गई, उसके ऊपर कवरिंग होगी, उसको फेंक देगा बाहर। बस यही काम कौन करता है, Insectivorous प्लांट्स करते हैं। क्यों करते हैं, क्या क्यों करते हैं इंसेक्ट अच्छा खासा है मोड उनका न्यूट्रिशन का, क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं क्योंकि इनको रहती है कमी, लैक ऑफ नाइट्रोजन, ठीक है, इनको नाइट्रोजन सही से नहीं मिल पाता। मैंने तुम लोगों को बताया था कि कार्बोहाइड्रेट जो प्लांट बनाता है उसमें प्रेजेंट होता है C H O, carbon hydrogen oxygen, nitrogen नहीं है। उस केस में प्लांट सेटिंग करते हैं, बताया था ना अर्थवॉर्म के साथ, इसने नहीं की, इसकी नहीं हो पाई किसी रीजन से, तो इसको तो नाइट्रोजन चाहिए ना, तो ये नाइट्रोजन अपना इस मोड से लेता है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि Insectivorous प्लांट्स क्या होते हैं और क्यों होते हैं। तो ये हमारे आज के सेशन का टॉपिक हो गया। आगे के सेशन में हम पढ़ेंगे, हमारा, अ, दो मोड और बाकी है, फिर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा and then we will go for exercise question and answer, ठीक है। चलो फिर आज के लिए अगर तुम लोगों को वीडियो अच्छा लगा, चीज़ें समझ में आई, तो do subscribe my channel and share करो with your friends so that सब लोगों को फायदा हो, ठीक है। Till then take care and bye bye.